दोस्तों नमस्कार, पांडे गुरूजी चैनल में आपका स्वागत है GSNG के कैपसूल पार्ट टू स्रीज में आज कुछ और इंपोर्टेंट कोश्चन हम लोग देखेंगे पार्ट वन का स्रीज का कुश्चन में अलेड़ी अपने चैनल पांडे गुरूजी पे अफ्लोट किये हैं तो वहाँ पे प्लेलिस्ट में जाके आप पार्ट वन के वीडियो नहीं देखें हैं तो आप उसको पहले जरूर देखें तो पार्ट वन स्रीज में अगला हम लोग तीस कोश्चन देखेंगे तो जैसे मैं पार्ट वन स्रीज में बताया था आप वैसे ही इसमें भी खॉलो करें आप देखें कि तीस कोश्चन में कितने कोश्चन आपको होने आता है आप उतने question को हमें comment के थुरू जरूर बताएं कि इस question में कितना question हमें आता है एक question answer आपको examination को crack करने में काफी helpful मिलेगा तो इस video को शुरू से अन तक जरूर देखें और अपने दोस्तों को share जरूर करें ताकि उनको भी लाब हो तो चलिए start करते हैं इस video का सबसे पहला question से जो सबसे पहला question है 31 question जो एक से लेके तिस्तर question में part 1 के video में upload कर दिया हूँ तो आप उसको जरूर देखें और 31 question है कि ताप मापी इसको इंगलिस में बोलते हैं थर्मो कपल थर्मो मेटर किस सिदान्द पे अधारित है यह सिभेक के प्रभाव पे अधारित है पूर्ण विकरन उत्तर मापी टोटल लेडियेशन 5 मेटर किस सिदान्द पे अधारित है अश्टीफन के नियम पे अधारित है दूर की वर्ष्टूओं जैसे सुर्य आदिका ताप किस ताप मापी से मापा जाता है पूर्ण विकरन उतर मापी द्वारा मापा जाता है तो दोस्तों आपको GS और GK में इसी टाइप के कोशिन आपको पुछा जाएगा तो आप एक कोशिन को अच्छी तरह से रट लें आप कहीं पे नौट डाउन करें क्योंकि एक्जामेशन को क्रेक करने में इस साइप का कोशिन काफी हेलफूल होगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं 34th नमर कोशिन से 34th नमर कोशिन है 34th कोशिन है कि किसका तापमान होने पर पारटीन, चल्सियम और फर्नहाइट तापमामियों में एक ही होते हैं के है 40 डिग्री, सेल्शियम पे मानने का 0 डिग्री सेल्शियर हरनलाइट असकेल के कितने डिग्री के बराबर होता है, 12 डिग्री के बराबर होता है, मानों सरीर का तापमान 95 डिग्री होता है, सेल्शियस असकेल या कितना होता है, 37 डिग्री सेल्शियस असकेल होता है, अती लगू समय अंतरालों को सही सही मापने के लिए किसका परियोग किया जाता है परमानु घडियां का अपयोग किया जाता है एक मनुष्य का तापकर्म 60 डिगरी सेल्सियस है तो उसका तापकर्म फोरन हैट में कितना होगा यह 140 डिगरी होगा पानी का घणत किस ताप पर अधिक्तम होता है 4 डिगरी सेल्सियस पर अधिक्तम होता है साइकिल के ट्यूब अधिकांसे गर्मियों में क्यों फट जाते हैं गर्मी के कारेंट ट्यूब फट जाता है किस जील की सता का पानी बस जमने वाला ही है जील के अंदता स्थाल में जल का क्या तापमान होगा वो होगा 4 डिग्री सेल्सियर उस्मा के सन्दचन की किस विधी के में परदाफ्ट के अनू एक अस्थान से दुस्ते अस्थान तक सुन नहीं जाते हैं वो चालन होता है द्रववत था गेशों में उस्मा का अस्थांतरन किस विधी द्वारा होता है समवहन विधी द्वारा होता है सुजी की उस्मा पिर्थिवी पर किस प्रकार के संचार माध्यम से आती है विक्रम संचार माध्यम से आती है उस्मा के अस्थांतरन की किस विधी में माध्यम आवसकता नहीं होती है विक्रन विधी में माध्यम आवसकता नहीं होती है उस्मा संचलाचन की ये विधी में माध्यम की कर्ण गती नहीं करते हैं कौन ची है वो है विक्रन आनुवीक संगठन के द्वारा उस्मा का सरोयशन्स क्या कहलाता है? समभग कहलाता है अवร रक्न किरंग का भाग सोलर कुकर को गर्ण कर डेता है धूप से बचने के लिए छाते में रंग संजुजभ कोन सा सब्जेद उचीत होता है? उपर सब्एद नीचे काला किस विधी से उस्मा अस्थांतरन को नियुनतम करने के लिए थर्मस प्लास्टर के दिवारब पर कले की जाती है विकिरन के लिए 51. कौश्चन है कि किस में सर्वोच विशिष्ट उस्मा का मान होता है जल में सरवोच विशिष्ट उस्मा का मान होता है सुद्य प्रदात में कोई अन्द प्रदात मिला देने पर उसके गलनांग पर क्या प्रहा पड़ता है दोस्तों एक कोशन है कि कोई भी सुद्य प्रदात में आप गंदे प्रदात अलग प्रदात मिलाते हैं उसका गलनांग क्या होता है घट जाता है यह बहुत ही important question है और examination में एक question आ चुका है अब द्रगों को मिलाने से गलनांग पर क्या प्रहा पड़ता अब द्रब मतलब दुस्से प्रदात का जो द्रब है तो हमेशा भी बताएं question में क्या होता यह घट जाता है चावल को पकाने में कहां अधिक समय लगता है किसी द्रब का उसके कौस्वां से पूर उसके वास्प में बदलने की परिक्रिया को क्या करते हैं वास्पी करन करते हैं आंतरिक उज्जा की संकालपनिक उत्ताकर्मी के किस नियम से मिलती है पर्थम नियम से मिलती है उसमा गतिक का पर्थम नियम किस अवधारना की पुष्टी करता है वो है उज्जा सनलक्षन की पुष्टी करता है किस बिंदू फूर फॉरना हेट तापकर्म सेंटिग्रेट तापकर्म का दुगुना होता है 160 डिग्री पे किसी वस्तु की विशिष्ट उसमा किस पर निर्भर करती है पिंड के द्रब्ब पे Celsius में माप का कौन सा तापकर्म 300 कैलोरी के बराबर होता है वो 27 डिग्री Celsius के बराबर होता है तो दोस्तो पार्ट टू वीडियो में हम आपको 60 कोशन बताएं तो आप हमें कमेंट के थूर जरूर बताएं हमें विश्वास है कि आप वीडियो देखके उसमें जितने भी कोशन सही है आप हमें comment के through जरूर बताएंगे और मैं उसको non down करके रखूंगा और मैं बाद में declare करूंगा कि कौन सा student का सबसे ज़्यादा solve कर रहा है तो हमें जरूर अपना बताएं और comment के through जरूर बताएं तो एक वीडियो देखने के लिए धेन्वाद और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलें जय भारत जय हिंद